तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप अपने ClickBank के प्रोडक्ट्स को एकदम फ्री में Instagram के थ्रू प्रमोट कर सकते हो। किसी भी टाइप के आपको पैसे यहाँ पर पे नहीं करने, लैंडिंग पेज या वेबसाइट आपको यूज़ नहीं करनी। तो सारी चीज़ें आज आपको एकदम स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगा। तो अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो भी कर लो। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो भाई सबसे पहले यहाँ पर मैं अपने ClickBank अकाउंट के अंदर लॉग इन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपने ClickBank अकाउंट के अंदर लॉग इन कर लिया, ऐसे आपको भी लॉग इन कर लेना है। और लॉग इन करने के बाद आपको यहाँ पर मार्केट प्लेस का जो टैब ऊपर टॉप पर देखने को मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए लेफ्ट हैंड साइड पर एक कैटेगरीज का कॉलम है। अब यहाँ पर आपको कोई भी ऑफर अभी सिलेक्ट नहीं करना, आपको सबसे पहले यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। अब कैटेगरी आपको वो सिलेक्ट करनी है जिस भी कैटेगरी के अंदर आपको थोड़ा बहुत इंटरेस्ट हो, या जिस भी कैटेगरी के आप ऑफर ज़्यादा देखते हो, जिनको आप ज़्यादा प्रमोट करना चाहते हो, या जिस भी कैटेगरी के अंदर आपको थोड़ी बहुत नॉलेज हो, इंटरेस्ट हो, तो वो कैटेगरी आपको चूज़ करनी है। अब कैटेगरी यहाँ पर आपको एक नहीं चूज़ करनी, एटलीस्ट आपको तीन से चार कैटेगरीज चूज़ करनी है। अब वो मैं क्यों बोल रहा हूँ कि आपको तीन से चार कैटेगरी चूज करनी है, ये मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपने तीन कैटेगरी चूज कर ली, जैसे कि एक मेक मनी ऑनलाइन कैटेगरी, तो उसके अंदर आप ई बिजनेस और ई मार्केटिंग कैटेगरी चूज कर सकते हो, आप गेम्स कैटेगरी चूज कर सकते हो, या हेल्थ एंड फिटनेस कैटेगरी आप चूज कर सकते हो। और यहाँ पर मान लीजिए अगर आप स्पिरिचुअलिटी के ऑफर्स को प्रमोट करना चाहते हो तो वो कैटेगरी भी आप यहाँ पर चूज कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, एटलीस्ट आपको तीन से चार जो कैटेगरीज हैं ClickBank के अंदर वो आपको चूज कर लेनी है। आप तीन से चार कैटेगरीज चूज करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर अपने Instagram के अकाउंट के अंदर लॉगिन करना है। बेसिकली आपको Instagram ओपन करना है और Instagram ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर साइन अप के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी बेसिकली डिटेल्स एंटर करके आपको अकाउंट क्रिएट करना है। आपको अपना नाम, ईमेल एड्रेस, यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करना है। और यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक Instagram पे अकाउंट नहीं क्रिएट करना, आपको यहाँ पर तीन से चार जितने भी आपने कैटेगरीज चूज करी हैं आपको उतने अकाउंट्स क्रिएट करने हैं। तो अगर आपने तीन कैटेगरीज चूज करी हैं तो तीन Instagram पे अकाउंट क्रिएट करने हैं, अगर चार कैटेगरीज चूज करी तो चार क्रिएट करने हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको एक ही के अंदर सारी चीजें करनी है, आपको हर चीज के लिए अलग अकाउंट क्रिएट करना है, बिकॉज ये जो प्रोसेस है इससे आपकी निश डिफाइंड होगी और उसी के अकॉर्डिंग आपके जो आगे जाके प्रोडक्ट्स हैं वो सेल होने वाले हैं। तो आपको यहाँ पर तीन से चार जो भी Instagram के अकाउंट्स हैं वो सारे क्रिएट कर लेने हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि हमने एक जो निश चूज करी है, यहाँ पर मान लीजिए मैं यहाँ पर हेल्थ एंड फिटनेस कैटेगरी के ऑफर्स को प्रमोट करना चाहता हूँ ClickBank के, तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आके हेल्थ एंड फिटनेस कैटेगरी के नेम के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करना है। तो यहाँ पर मैं एक अकाउंट हेल्थ एंड फिटनेस का क्रिएट कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने हेल्थ एंड फिटनेस कैटेगरी से रिलेटेड यहाँ पर एक अकाउंट क्रिएट कर लिया Instagram पे। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये उसका यूजर नेम है, यहाँ पे आप उसका नाम दे सकते हो फिटनेस अंडरस्कोर एनी टाइम।
और यहाँ पर मैंने इसकी प्रोफाइल इमेज एक लगाई है गूगल से। यहाँ पर देखिए कीटो आपने सर्च करा तो बहुत सारी इमेजेस आ गई, तो यहाँ पर मैंने एक इमेज डाउनलोड करके यहाँ पर उसकी प्रोफाइल इमेज लगा दी है। तो ऐसे ही आपको भी एक पेज क्रिएट कर लेना है। बेसिकली आपको एक पेज क्रिएट नहीं करना, आपको यहाँ पर तीन से चार पेजेस क्रिएट करने हैं जिस भी कैटेगरी के ऑफर्स को आप प्रमोट करना चाहते हो, जो भी कैटेगरी आपने चूज करी है। अब यहाँ पर मैंने आपसे क्यों कहा कि आप तीन से चार कैटेगरीज चूज करो, एक कैटेगरी आपको क्यों चूज नहीं करनी, बिकॉज होगा क्या कि अगर आप यहाँ पर एक कैटेगरी चूज करोगे, अब एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि यहाँ पर आपने मान लीजिए make money online category choose करी, मेक मनी ऑनलाइन कैटेगरी का आपने अकाउंट बनाया, उस पर आप पोस्ट कर रहे हो और आपने ऑफर्स प्रमोट करे, बट मेक मनी ऑनलाइन की कैटेगरी के जो आपके ऑफर्स हैं वो उतने कन्वर्ट नहीं हो रहे या आपके अकाउंट को उतनी रीच नहीं मिल रही, उतनी ग्रोथ नहीं मिल रही, तो उस केस में आपके पास एटलीस्ट तीन से चार अकाउंट होने चाहिए, ताकि अगर आपका मेक मनी का अकाउंट अच्छा नहीं चल रहा है तो उस केस में हो सकता है आपका हेल्थ एंड फिटनेस का अकाउंट अच्छा चले, हो सकता है गेमिंग का अकाउंट अच्छा चले, हो सकता है स्पिरिचुअलिटी का अकाउंट अच्छा चले। तो एटलीस्ट आपको तीन से चार अकाउंट्स क्रिएट करने हैं, ताकि अगर आप तीन से चार अकाउंट क्रिएट करोगे तो इनमें से एक या दो अकाउंट आपके बहुत अच्छे चलेंगे, बहुत अच्छे ऑफर्स वहां पर कन्वर्ट होंगे, हो सकता है बाकी दो जो अकाउंट है उन पर ना हो। तो इसीलिए आपको यहाँ पर प्रोबेबिलिटी के हिसाब से काम करना है, आपको एटलीस्ट तीन से चार अकाउंट यहाँ पर क्रिएट कर लेने हैं अलग अलग निश में। अब अकाउंट क्रिएट करने के बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो ये है कि हमें यहाँ पर अपना जो बायो है वो ऐड करना है। तो बायो ऐड करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, इसे मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको आगे सर्च करना है कीटो, ठीक है। अगर आप कीटो के प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना चाहते हो, हेल्थ एंड फिटनेस के प्रमोट करना चाहते हो, तो यहाँ पर मैं कीटो के तीन चार अकाउंट्स ओपन कर लेता हूँ। ऐसे ही आपको भी ओपन कर लेने हैं। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये देखिए कीटो के अकाउंट्स हैं, यहाँ पे देखिए इसके 1.3 मिलियन फॉलोअर्स हैं और यहाँ पे देखिए इनकी बायो में ये चीज़ें लिखी हुई हैं, तो यानी कि ये भी प्रोडक्ट्स प्रमोट कर रहे हैं। तो हमें भी सेम ऐसी ही चीज़ें करनी है ताकि हम भी आगे जाके अपने प्रोडक्ट्स प्रमोट कर सके। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये इनकी बायो में लिखा है, तो आपको क्या करना है, सिंपली आप चाहो तो यहाँ पर कॉपी भी कर सकते हो या आप यहाँ से सजेशंस लेके आप अपने हिसाब से अपना जो बायो है वो क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पर जैसे कि ये लिखा है stop guessing what to eat to stay healthy, तो यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए हम इसे कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर एडिट प्रोफाइल में आना है और यहाँ पे आके बायो के अंदर हम इसे पेस्ट कर देते हैं। अब बहुत सारे लोग यहाँ पर एक गलती करते हैं कि वो वेबसाइट के अंदर जो भी ऑफर उन्हें प्रमोट करना है ClickBank का, अब जैसे कि अगर हम यहाँ पर हेल्थ एंड फिटनेस कैटेगरी को मैं चूज़ करूँ तो यहाँ पर देखिए कीटो से रिलेटेड, फैट लॉस से रिलेटेड बहुत सारे ऑफर्स आ गए हैं। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर उसका अफिलिएट लिंक जनरेट करते हैं और सीधा पहले दिन से ही उसे प्रमोट करना स्टार्ट कर देते हैं। बट बट आपको ये काम कभी भी नहीं करना। आपको यहाँ पर वेबसाइट के अंदर अभी के लिए फिलहाल आपको कोई भी चीज़ यहाँ पर ऐड नहीं करनी जब तक ये आपके एटलीस्ट 500 से 1000 फॉलोअर्स ना हो जाएं। आगे मैं वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आपको फॉलोअर्स भी अचीव करने हैं, ईजिली आपके वो अचीव हो जाएंगे। तो जब आपके एटलीस्ट 500 से 1000 हो जाएंगे तब आपको जो अपना प्रोडक्ट है, जो वेबसाइट है, वो यहाँ पर ऐड करनी है। उससे पहले आपको यहाँ पर कोई भी लिंक ट्री हो या कोई भी लैंडिंग पेज हो या किसी भी तरीके का कोई भी लिंक हो, वो आपको ऐड नहीं करना है। बहुत सारे लोग मैंने देखा कि पहले दिन से ही ऐड करना स्टार्ट कर देते हैं, तो भाई ऐसा नहीं करना। एटलीस्ट आपको पहले थोड़े फॉलोअर्स गेन कर लेने हैं, थोड़ा कॉन्टेंट आपको पोस्ट करना है, थोड़ी लीड को आपको नर्चर करना है। जब आप कंटेंट पोस्ट करोगे आपके फॉलोअर्स इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएंगे, तब आपको सिर्फ महीने में एक से दो बार ही पोस्ट करना है, यानी कि एक से दो बार ही आपको जो अपना प्रोडक्ट है वो पिच करना है। ऐसा नहीं कि आपको रोज रोज पिच करना, उनको जाके बताना कि मेरा ये, ये कीटो का प्रोडक्ट ले लो, तो मेरा रिसर्च ले लो या कोई फैट लॉस ले लो। रोज अगर आप ये चीज़ करोगे तो आपका कोई भी प्रोडक्ट नहीं कन्वर्ट होगा। आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो बार ही प्रोडक्ट को प्रमोट करना है अपने अकाउंट के अंदर। तो यहाँ पर जैसे हमने ये यहाँ पर बायो के अंदर लिख लिया, तो मैं इसे सेव कर लेता हूँ। तो आपको यहाँ पर सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो बायो के अंदर ये चीज़ है ये ऐड हो गई है। अभी के लिए फिलहाल मैंने कोई भी लिंक ऐड नहीं किया, तो आपको भी ऐड नहीं करना है। अब ये काम करने के बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो ये है कि हमें यहाँ पर कंटेंट पोस्ट करना स्टार्ट करना है। अब बहुत सारे लोग यहाँ पर ये सोचेंगे भाई हम कंटेंट क्या पोस्ट करें, कहाँ से कंटेंट लाएं, कैसे क्रिएट करें, तो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर जो भी आपके कॉम्पिटिटर पेजेस हैं उन पर आपको आना है। जैसे कि हमारे मान लीजिए ये तीन कॉम्पिटिटर पेजेस हैं और सबके ही मोस्टली मिलियन फॉलोअर्स हैं, तो यानी कि जो भी चीज़ ये लोग कर रहे हैं वो काम कर रही है, क्योंकि अगर इनके इतने फॉलोअर्स हैं तो अगर हम भी इनकी चीज़ को एग्जैक्टली नहीं, थोड़ा बहुत भी अगर हम इंस्पिरेशन लेके अप्लाई करेंगे तो हमारा पेज भी ग्रो होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो आपको ये देखना है कि ये लोग किस तरीके की चीज़ें पोस्ट करते हैं, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पर ये पोस्ट है तो मैं इसे सिंपली ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको देखना है कि किस तरीके की पोस्ट है। उसके बाद आपको यहाँ पर इसका ये जो देखिए कैप्शन है ये पढ़ना है, जो इन्होंने हैशटैग्स ऐड करें वो हैशटैग्स आपको देखने हैं। उसके बाद आपको सेकंड पेज पे आना है, देखना है कि ये किस टाइप की चीज़ें पोस्ट करते हैं। जैसे कि मान लीजिए ये एक पोस्ट है, किस टाइप का इन्होंने कैप्शन लिखा है, उसके बाद किस टाइप की इन्होंने यहाँ पे देखिए हैशटैग्स इंक्लूड करे हैं। ऐसे ही आपको थर्ड पेज के अंदर आना है, थर्ड पेज के अंदर आके भी आप ये चीज़ें देख सकते हो, कैप्शन और हैशटैग और किस टाइप की चीज़ें इन्होंने पोस्ट करी हैं। तो अच्छे से आपको ये चीज़ यहाँ पर देखनी है। सिर्फ ऐसा नहीं करना कि आपने एक दो पोस्ट देखी और आपने फिर वहां पर ये सोच लिया कि हाँ ऐसी चीज़ें मुझे भी पोस्ट करनी है। आपको थोड़ा सा पेज को एनालाइज करना है। तो जो मैं आपको चीज़ें बार बार बताता हूँ कि आपको रिसर्च पे सबसे ज़्यादा ध्यान देना है कि आप एग्जाम देने जा रहे हो तो उससे पहले आपकी जो पढ़ाई है ना वो अच्छे से होनी चाहिए, तभी आप एग्जाम में पास होगे। अगर आप पढ़ाई नहीं अच्छे से करोगे तो आपके फेल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो आप अच्छे से पढ़ाई करो, इस पेज को पूरा एनालाइज करो, दिन में कितनी पोस्ट करते हैं, कितनी इमेजेस होती हैं, कितनी रील्स होती हैं, कितनी स्टोरीज होती हैं, किस किस टाइम पे पोस्ट करते हैं, ठीक है, कितने लाइक्स आते हैं, कितने कमेंट्स आते हैं, क्या एंगेजमेंट रेट चल रहा है। तो ऐसे आपको ये सारी चीज़ें देख लेनी है अच्छे से। हो सके तो आप इस पे पाँच छः दिन या एक वीक एटलीस्ट स्पेंड करो, अच्छे से एनालाइज करो किस टाइप की चीज़ें ये लोग पोस्ट करते हैं।
तो ये सारी चीज़ें एनालाइज करने के बाद अब आपको फाइनली अपने पेज के लिए भी कंटेंट क्रिएट करना स्टार्ट करना है। अब कंटेंट फाइंड करने के लिए यहाँ पर एक वेबसाइट है जो कि फ्री है, जिसको आप यूज़ कर सकते हो, उसका नाम है पिक्सल्स डॉट कॉम। तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको stock free, royalty free images मिल जाएंगी जिनको आप इजीली कहीं पर भी जाके पोस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं सिंपली लिख देता हूँ कीटो और मैं इसे सर्च करता हूँ यहाँ पे। तो आप जैसे तो कीटो की यहाँ पर देखिए कितनी सारी इमेजेस आ गई हैं। देखिए यहाँ पे देखिए कितनी अच्छी अच्छी कीटो की इमेजेस आ गई हैं, ठीक है। तो जो भी आपको लगती है कि आपके पेज के रिलेटेड है, ऐसा नहीं कि ये सारी कीटो की है, जो भी आपको लगे कि हाँ ये कीटो के अकॉर्डिंग है, मेरे पेज पर ये चीज़ फिट हो सकती है, वो आपको यहाँ पर जो है इमेज डाउनलोड कर लेनी है। अब एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि यहाँ पर मैं भी कोई एक इमेज डाउनलोड कर लेता हूँ, जैसे कि ये इमेज है, तो ये एक अच्छी इमेज लग रही है, तो हम इसे यहाँ पर डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है। ओरिजिनल साइट में इसे डाउनलोड कर लेते हैं फ्री में। और डाउनलोड करने के बाद आपको फिर से अपने पेज के ऊपर आना है और यहाँ पर आके आपको यहाँ पर प्लस का आइकन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। ये सारी चीज़ें आप फ़ोन पर भी कर सकते हो, यहाँ पर मैं डेस्कटॉप पे कर रहा हूँ, बट आप चाहो तो ईजिली फ़ोन पर भी ये चीज़ें कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए इमेज ऐड हो गई, अब आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है और आप चाहो तो थोड़ा बहुत अगर एडिटिंग है तो आप चाहो वो कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं इसकी जो ब्राइटनेस है वो थोड़ी इंक्रीज़ कर देता हूँ, कॉन्ट्रास्ट इंक्रीज कर देता हूँ और उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना कैप्शन ऐड करना है। अब कैप्शन ऐड करने के लिए जो मैंने आपको पहले चीज़ बताई थी कि आपने जो भी आपके कॉम्पिटिटर पेजेस हैं आप उनसे इंस्पिरेशन लो कि वो किस टाइप का यहाँ पर कैप्शन ऐड कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर सिंपली मैं इस चीज़ को कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद यहाँ पर आके मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। आपको एग्जैक्टली कॉपी पेस्ट नहीं करना है, लेकिन आप यहाँ से इंस्पिरेशन ले सकते हो। जैसे कि यहाँ पर देखिए लिखा है this ketogenic meal plan includes only delicious food and is one of the most efficient way to get in shape, start today. और उसके बाद आपको यहाँ पर अपने हैशटैग इंक्लूड करने हैं, तो हैशटैग के लिए भी आप चाहो तो यहाँ से जैसे मैं मान लीजिए कि मैं ये जो हैश, हैशटैग हैं इन्हें मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर आके इसे मैं पेस्ट कर देता हूँ और आपको सिंपली उसके बाद शेयर पर क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी जो पोस्ट है वो ऐड हो गई है। तो ऐसे ही आपको भी पोस्ट ऐड करनी है। आप पोस्ट करने के बाद काफी सारे लोग ये सोच रहे होंगे भाई हमारा तो अकाउंट नया है, किसी ने हमें फॉलो ही नहीं करा, तो जब कोई हमारा फॉलोअर ही नहीं है तो हम पोस्ट जो मर्जी करते रहे, कोई देखने वाला ही नहीं है। तो अगर मान लीजिए कि मेरे अकाउंट पे ज़ीरो फॉलोअर्स हैं, तो यानी कि कोई भी बंदा मेरे अकाउंट पे नहीं आ रहा है, तो मैं किसे अपना प्रोडक्ट पिच करूंगा और कैसे मेरे ClickBank के प्रोडक्ट्स प्रमोट होंगे। तो आपको ये चीज़ करने से पहले आपको क्या करना है कि आपने जो भी Instagram पे पेज क्रिएट करा है, जैसे कि हमने यहाँ पर ये पेज क्रिएट करा है अभी एकदम नया, उस पर आपको एटलीस्ट ट्वेंटी से थर्टी आपको पोस्ट कर लेनी है, ठीक है। आप चाहो तो दिन में तीन बार चार बार भी पोस्ट कर सकते हो। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जो भी आपके कॉम्पिटिटर का स्केड्यूल है आप उसे मैच करने की कोशिश करो।
अगर वो दिन में दो पोस्ट करते हैं तो आप तीन पोस्ट करो, चार पोस्ट करो, आप ज़्यादा पोस्ट करो, ठीक है। क्योंकि आपको सिंपली इमेजेस डाउनलोड करनी है, आपको पोस्ट करनी है, आपको ज़्यादा उसमें कोई चीज़ नहीं करनी। तो एटलीस्ट आप रोज की दो से पाँच आप पोस्ट करो और आपको टोटल यहाँ पर एटलीस्ट ट्वेंटी से थर्टी पोस्ट या फिफ्टी पोस्ट आपको क्रिएट कर लेनी है, यानी कि अपलोड कर देनी है अपने Instagram के पेज के ऊपर। जब भी आपकी 20 से 50 पोस्ट हो जाएं आपके पेज के ऊपर, यानी कि आप यहाँ पर 20 टू 50 जब पोस्ट आप क्रिएट कर लो, अपलोड कर दो, यानी कि अगर आप रोज की भी मान लीजिए पाँच पोस्ट करते हो तो 10 दिन के अंदर आपकी 50 पोस्ट हो जाएंगी। तो जैसे ही आपकी 50 पोस्ट का मार्क हिट होता है, अब आपको यहाँ पर फॉलोअर्स गेन करना स्टार्ट करना है। उसके लिए आपको कोशिश स्टार्ट करनी है फॉलोअर्स अपने पेज पर लाने के लिए। तो वो आपको कैसे करना है, आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आपको वो ऑडियंस चाहिए जो ऑडियंस आपकी कीटो में इंटरेस्टेड हो, because हम ये नहीं चाहते कि ऐसे लोग भी आके हमारे पेज को फॉलो करें जो आगे जाके कोई भी प्रोडक्ट परचेस ना करें, आगे जाके वो एकदम डेड ऑडियंस में कन्वर्ट हो जाए। तो ये चीज़ें हम बिल्कुल नहीं चाहते। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको ऐसी टारगेट ऑडियंस चाहिए अपने पेज के ऊपर जो कीटो में इंटरेस्टेड हो, और उसके लिए हमें पैसे भी पे नहीं करने। और उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे सिंपली आपके जो कॉम्पिटिटर पेजेस है, यानी कि ये वाले पेजेस, यहाँ पर देखिए इनके पास कितनी ऑडियंस है, वन पॉइंट कुछ की ऑडियंस है। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए इनकी ऑडियंस है 1.5 मिलियन की ऑडियंस है, और ये जितने भी 1.5 मिलियन लोग हैं ये सारे के सारे कीटो निश में इंटरेस्टेड हैं, फैट लॉस निश में इंटरेस्टेड हैं। तो यही ऑडियंस हमें चाहिए अपने पेज के ऊपर, क्योंकि ये ऑडियंस ने इन पेज को लाइक करा हुआ है, इसको फॉलो करते हैं, तो यानी कि ये सारे लोग फिटनेस में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं, तो हमें इन्हीं को टारगेट करना है। तो सिंपली आपको यहाँ पर फॉलोअर्स के अंदर आना है, और फॉलोअर्स के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पर रोज के एटलीस्ट 10 टू 20 लोगों को फॉलो करना है, इससे ज़्यादा लोगों को आपको फॉलो नहीं करना। और जो भी मैंने आपको नंबर बताया ना 10 से 20 लोगों का, ये आपको ऐसा नहीं कि आपने एक बार आप बैठे आपने 20 लोगों को फॉलो कर दिया, क्योंकि अगर आप ये चीज़ करोगे ना तो वहाँ पर 100% Instagram या तो आपके अकाउंट पे बैन लगा देगा या वो कुछ टाइम के लिए डिसेबल कर देगा सस्पिशियस एक्टिविटी की वजह से। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको 10 लोगों को सुबह फॉलो करना है और 10 लोगों को शाम को फॉलो करना है। रोज की आपको ये चीज़ करनी है, ऐसा नहीं कि आपने एक दिन करी फिर दो दिन नहीं करी, फिर चार दिन करी, फिर एक दो दिन नहीं करी, ऐसा नहीं करना। रोज आपको ये चीज़ करनी है, रोज आपको यहाँ पर आना है, 10 लोगों को फॉलो करना है और फिर शाम को आपको 10 लोगों को फॉलो करना है। तो ऐसे आपको रोज करनी है ये चीज़। तो धीरे धीरे मान लीजिए कि आपने इन टोटल मान लीजिए 500 लोगों को फॉलो करा और उन 500 में से अगर मान लीजिए हाफ के भी कम लोग आते हैं, यानी कि सिर्फ और सिर्फ मान लीजिए 150 लोग आपके पेज को फॉलो बैक कर लेते हैं, तो आपको फॉलोअर्स मिलने स्टार्ट हो गए। तो अगर आप ये चीज़ रोज़ करोगे, रोज़ आप ट्वेंटी लोगों को फॉलो करोगे तो धीरे धीरे आपके जो फॉलोअर्स हैं वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएंगे। पहले कम लोग फॉलो करेंगे, फिर ज़्यादा लोग फॉलो करेंगे और धीरे धीरे आपकी जो ऑर्गेनिक ग्रोथ है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो जैसे जैसे आपकी ऑर्गेनिक ग्रोथ स्टार्ट हो जाए, आपको ये वाला जो काम है ना, ये कि आप लोगों को जाके फॉलो कर रहे हो, ये आपको कम कर देना है। धीरे धीरे आपको इसे कम करते जाना है और धीरे धीरे आपकी जो ऑर्गेनिक ग्रोथ है Instagram पे वो इंक्रीज होती जाएगी। तो ये काम करना, तो ऐसे ही आपको अपने जो कॉम्पिटिटर पेजेस हैं वो आपको फाइंड कर लेने हैं, उनकी जो भी टारगेट ऑडियंस है उसको आपको टारगेट करना है। और यहाँ पर मैंने आपको एक चीज़ बताई कि आपको एटलीस्ट यहाँ पर 20 टू 50 पोस्ट क्रिएट कर लेनी है, तभी आपको लोगों को फॉलो करना स्टार्ट करना है। वो मैंने इसलिए बताया है कि अगर मान लीजिए आपके पेज पर कोई आता है, आप किसी को फॉलो कर रहे हो, वो लोग आपके पेज पर आ रहे हैं, अगर उन्हें कुछ वहाँ पे कॉन्टेंट देखने को ही नहीं मिलेगा, कोई चीज़ है ही नहीं, आपने सिर्फ एक या दो पोस्ट करी हुई है, तो वो लोग आपको फॉलो बैक करेंगे ही नहीं। तो इसीलिए आपको पहले अच्छा कॉन्टेंट, सफिशिएंट कॉन्टेंट, अच्छी क्वांटिटी में आपको वहां पर पोस्ट करना है, तभी आपको 20 टू 50 पोस्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको ये जो लोगों को फॉलो करने का काम है ना, ये आपको स्टार्ट करना है, उससे पहले आपको ये चीज नहीं करनी। और जब आपके पेज पर एटलीस्ट 500 से लेकर 1000 लोग आपके पेज पर फॉलो हो जाएं, यानी कि आपके फॉलोअर्स हो जाएं, उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको अपने ClickBank के अकाउंट के अंदर आना है। यहाँ आके आपको वो प्रोडक्ट चूज करना है जो कि अभी मार्केट में अच्छा कन्वर्ट हो रहा है और साथ ही साथ जिसका जो पे आउट है भले वो कम हो लेकिन वो ऑफर जल्दी कन्वर्ट हो जाए। अब यहाँ पर मेरा मतलब ये है कि आपको ऐसे बड़े ऑफर्स नहीं प्रमोट करने वन फोर्टी डॉलर्स के, बिकॉज बहुत सारे लोग यहाँ पर क्या करते हैं कि ग्रेविटी के अकॉर्डिंग यहाँ पर इसे हाई टू लो सिलेक्ट करके जो सबसे पहला ऑफर आता है इसे चूज कर लेते हैं, इसका लिंक प्रमोट करना स्टार्ट कर देते हैं। बट आपको ये काम नहीं करना, नहीं तो आपको कभी भी सेल नहीं आएगी। आपको छोटे प्रोडक्ट्स को लेकर फिर आपको बड़े प्रोडक्ट पे जाना है, यानी कि कम पे आउट का प्रोडक्ट लेना जिसके पैसे कम हो ताकि लोग ज़्यादा उसे खरीद सकें। और उसके बाद धीरे धीरे आपको जो प्रोडक्ट का अमाउंट है वो इंक्रीज करते जाना है जैसे जैसे आपके पेज पर फॉलोअर्स इंक्रीज हों। आगे आने वाली वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको एक फनल क्रिएट करना है जिसके थ्रू आप पहले एक छोटा प्रोडक्ट पिच कर सकते हो और बाद में जाके आप एक बड़ा प्रोडक्ट पिच कर सकते हो। आगे आने वाली वीडियोस में आपको वो भी बताऊंगा कैसे वो चीज़ आप Instagram के थ्रू कर सकते हो। लेकिन आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर इनिशियल कन्वर्जन या एवरेज कन्वर्जन आपको सिलेक्ट कर लेना है। दोनों में से आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो ड्रॉप डाउन मेन्यू से। मान लीजिए मैं एवरेज कन्वर्जन सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको इसे लो टू हाई पर शिफ्ट कर देना है। अब यहाँ पर देखिए बहुत छोटे छोटे से ऑफर आ जाएंगे। इनका पे आउट जो होता है ना वो बहुत कम होता है, किसी का पाँच डॉलर होता है, किसी का छः डॉलर होता है, किसी का दस डॉलर होता है। तो इस टाइप के आपको जो ऑफर्स हैं यहाँ पर लेने, आपको बड़े ऑफर्स नहीं लेने, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ ऐसे नहीं लेने। पाँच डॉलर, छः डॉलर, दस डॉलर, जितना आप छोटा पहले लोगे उतना ज़्यादा बेटर है, बिकॉज आपको यहाँ पर ये देखना है कि जो पेज आपने क्रिएट करा है, जो ऑडियंस आप अपने पेज पर लेके आ रहे हो, जो भी कंटेंट आप पोस्ट कर रहे हो, क्या वो चीजें वर्क कर भी रही है कि नहीं कर रही, क्या आपकी ऑडियंस कन्वर्ट हो भी रही है या नहीं हो रही। अब पिच करने के लिए जैसे इन लोगों ने यहाँ पर देखिए अपना लिंक पोस्ट करे हुए हैं, यहाँ पे देखिए इन्होंने अपना लिंक पोस्ट करा हुआ है बिटली का, यहाँ पर भी इसने देखिए अपना पोस्ट करा हुआ है। तो ऐसे ही आपको भी अपने लिंक्स पोस्ट कर देने हैं। आप एक दो पोस्ट भी कर सकते हो, एक दो महीने के एक महीने के अंदर आप एक दो पोस्ट भी कर सकते हो, स्टोरीज पोस्ट कर सकते हो, जब आपके फॉलोअर्स ज़्यादा हो जाएं तब आप वो भी चीज़ें कर सकते हो, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस जो है आपको फॉलो करना है। अब काफ़ी सारे लोग यहाँ पे ये सोचेंगे भाई ये मेथड तो बहुत बड़ा है, इसमें तो बहुत टाइम लगेगा। कि भले ये मेथड बड़ा है लेकिन इसके फ़ायदे क्या हैं। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आप यहाँ पर फ्री का ट्रैफिक जनरेट कर रहे हो। सेकंड फ़ायदा ये है कि इस ट्रैफिक की जो क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। थर्ड फ़ायदा ये है कि ये जो ट्रैफिक है ये कभी भी कम नहीं होगा, बल्कि टाइम के साथ ये आपका ट्रैफिक ऊपर ही जाएगा। जैसे जैसे आपके पेज पे फॉलोअर्स इंक्रीज होंगे वैसे वैसे आपके ज़्यादा प्रोडक्ट्स प्रमोट होंगे, ज़्यादा सेल्स बढ़ेंगी और फ्री का ट्रैफिक है, कोई भी पैसे आप स्पेंड नहीं कर रहे। और फोर्थ बेनिफिट ये है कि यहाँ पर कोई भी ये डर नहीं है कि आपका Facebook का एड अकाउंट बैन हो जाएगा तो गूगल का बैन हो जाएगा, Facebook आपकी एड डिसअप्रूव कर देगा, तो ये सारी कोई भी चीज़ें नहीं है, बिकॉज आप यहाँ पर कोई भी एड क्रिएट नहीं कर रहे, आप एकदम जेन्युइन चीज़ कर रहे हो, तो कोई भी वो चीज़ नहीं होने वाली। और फिफ्थ जो सबसे लास्ट बेनिफिट है वो ये है कि आपको आगे जाके जब आपका पेज बड़ा हो जाएगा तो आपको यहाँ पर ब्रांड डील्स मिल सकती हैं, स्पॉन्सरशिप्स मिल सकती हैं। तो ये सारी चीज़ें भी आपके पेज पर होनी स्टार्ट हो जाएंगी जब आपका पेज ग्रो होना स्टार्ट होगा। इसीलिए मैं आपको बार बार कहता हूं कि आपको ये जो पेज है ना ये आपको क्रिएट करना है और एटलीस्ट आपको ऐसे ही तीन से चार पेजेस अलग अलग कैटेगरी में क्रिएट करने हैं और हर पेज पे आप रोज पोस्ट करो, रोज लोगों को फॉलो करो और धीरे धीरे आपका पेज जो है वो ग्रो करना स्टार्ट करेगा और धीरे धीरे फिर वो ऑर्गेनिकली ग्रो करना स्टार्ट कर देगा। फिर आप जितनी बार चाहो उतनी बार प्रोडक्ट्स प्रमोट कर सकते हो। तो ये होता है पूरा प्रोसेस। अगर आप फ्री में एकदम अपने ClickBank के प्रोडक्ट्स को Instagram के थ्रू प्रमोट करना चाहते हो, एक पूरा लॉन्ग टर्म बिजनेस क्रिएट करना चाहते हो, तो ये होता है पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस और यही आपको एग्जैक्टली फॉलो करना है।
तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को यार लाइक कर देना, और यार अगर नहीं पसंद आई तो डिसलाइक भी कर देना। और अगर आप चाहो तो Facebook, LinkedIn और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। तो बाय बाय, टेक केयर।